हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ChatGPT से भी अच्छा AI based content writing tool जो आपकी बहुत मदद कर सकता है। अगर आप गूगल एड्स लिखते हैं, अगर आप फेसबुक एड्स में प्राइमरी टेक्स्ट लिखते हैं, हेडलाइंस लिखते हैं या बहुत सारे प्राइमरी टेक्स्ट अगर आपको लिखना है, जैसे कि फेसबुक एड्स आपको ऑप्शन देता है मल्टीपल प्राइमरी टेक्स्ट लिखने का। इसके अलावा अगर आपको एसईओ के लिए मेटा डिस्क्रिप्शन या अदर कंटेंट लिखना है या फिर आपको किसी ईमेल का रिप्लाई करना है, और इसके अलावा अगर आपको लॉन्ग आर्टिकल लिखना चाहते हैं किसी blog post के लिए या शॉर्ट आर्टिकल लिखना चाहते हैं या अपने कंटेंट को करेक्ट करना चाहते हैं, रीराइट करना चाहते हैं, और ऐसे ही बहुत सारे ChatGPT से भी बेहतर ऑप्शन, काम वो पूरा ChatGPT का करेगा और उससे बेहतर करेगा, लेकिन इस टूल में ऐसी चीज़ें हैं जो आपको ये सारे काम करने में बहुत आसानी देती हैं। तो चलिए जानते हैं the most powerful all in one AI writing copilot HIX.AI। दोस्तों ये एक बहुत ही powerful AI content writing tool है जो आपकी हर जगह अपने एक्सटेंशन के साथ अगर आप क्रोम का यूज़ कर रहे हैं तो आपकी मदद करता है किसी भी कंटेंट को लिखने में या एनालाइज करने में या रीराइट करने में या करेक्ट करने में। और इस powerful AI content writing tool का आप फ्री में भी बहुत ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसके फ्री प्लान में मिलते हैं आपको 3000 वर्ड्स जिसका आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी 120 AI writing tools में या लॉन्ग राइटिंग में या शॉर्ट blog writing में। तो चलिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स को हम समझ लेते हैं और देख लेते हैं कि इसका कैसे यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों HIX.AI के डैशबोर्ड पे जब आप आते हैं तो आपको इस तरीके से कुछ दिखता है, जहां पे आपको मोस्ट पॉपुलर टूल्स दिख जाएंगे। यहाँ पे जैसे content rewriter, prompt generator, content summariser, या यहाँ पे भी आपको कुछ बटन्स मिल जाएंगे जैसे AI writer, long form article, HIX editor, HIX email writer, HIX chat, recent content. और यहाँ पे दोस्तों आपको अपने प्लान के हिसाब से दिख जाएगा कि आपके पास कितने वर्ड की लिमिट बची या कितने आर्टिकल की लिमिट बची है। पर दोस्तों घबराइए मत, इस टूल का यूज आप फ्री में कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया फ्री प्लान में आपको 3000 वर्ड्स मिलते हैं, जो कि एक marketers के लिए बहुत हैं अगर वो फेसबुक ऐड के लिए प्राइमरी टेक्स्ट लिखना चाहता है या गूगल एड्स के लिए हेडलाइन लिखना चाहता है। तो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूं कि कैसे आप फेसबुक एड्स के लिए प्राइमरी टेक्स्ट लिख सकते हैं इस HIX.AI tool का यूज करके। उसके लिए आप यहाँ पे क्रिएट कंटेंट की बटन दबाएंगे। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, AI writer, long form article, HIX AI editor, HIX email writer. हम चूज करेंगे AI writer, जिसके अंदर आपको 120 से भी ज़्यादा टूल्स मिलेंगे। मैं इस पर क्लिक करूंगा, यहाँ पे पूरी लिस्ट आ जाती है। दोस्तों यहाँ पे एड्स का एक सेपरेट सेक्शन दिया हुआ है। जब आप एड्स पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि फेसबुक एड प्राइमरी टेक्स्ट लिखना है या फेसबुक एड की हेडलाइन लिखना है या फेसबुक एड की प्राइमरी टेक्स्ट को इंप्रूव करना है। उसी तरीके से अगर आपको गूगल सर्च एड की हेडलाइन लिखना है या गूगल सर्च एड का डिस्क्रिप्शन लिखना है या ट्विटर के लिए आपको यूज़ करना है या लिंक्डइन के लिए आपको इसका यूज़ करना है, तो हम क्लिक करते हैं फेसबुक एड प्राइमरी टेक्स्ट पे। यहाँ पे दोस्तों आपको ऑप्शन मिल रहे हैं प्रोडक्ट नेम, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन आपको डालना है, टॉकिंग पॉइंट आपको डालना है कि कौन-कौन से मेन पॉइंट पे आपको बात करना है, आपकी टारगेट ऑडियंस क्या होगी, किस टोन में आपको बात करना है, ये सभी मैं आपको करके बताता हूँ। तो हम यहाँ एग्जांपल ले लेते हैं हेयर ड्रायर का। मैं यहाँ एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया इसके प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में, it is electronic device used to dry hair after bath, and style your hair for any party. Talking points में अगर आप कोई एडिशनल फीचर हाईलाइट करना चाहते हैं तो उसको यहाँ मेंशन कर सकते हैं। टोन ऑफ वॉइस में आप सिलेक्ट कर सकते हैं जैसे कि professional, childish, luxurious, confident, exciting, engaging, conversational या हार्ड सेल। तो मैं यहाँ पे हार्ड सेल पे क्लिक करता हूँ। सजेशन ऑप्शनल है, अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हैं, जैसे कि अगर मैं चाहता हूँ कि मेरी ब्रांड का नाम यूज़ करें तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ लिख दिया यूज़ ब्रांड नेम फिलिप्स। अब दोस्तों नीचे यहाँ आपके पास ऑप्शन आता है जीपीटी 3.5 या जीपीटी 4। जीपीटी 4 का जब आप यूज़ करते हैं तो आपको बेहतरीन क्वालिटी का आर्टिकल लिखा हुआ मिलेगा, और जीपीटी 3.5 का यूज़ करते हैं तो थोड़ा सा कम बेहतरीन टाइप का आर्टिकल आपको मिलेगा। तो आप दोनों ट्राई कर सकते हैं। जीपीटी 4 जो है पेड या प्रीमियम वर्जन में ही आपके पास अवेलेबल रहेगा, लेकिन जीपीटी 3.5 यानी कि जो ओपन ChatGPT है जैसा आपको वहाँ मिलता है वैसे ही आपको यहाँ पे भी यूज़ करने को मिल जाएगा। मैं फिलहाल आपको जीपीटी 4 का यूज़ करके बताता हूँ और मैं यहाँ जनरेट पे क्लिक करूंगा। दोस्तों यहाँ पे एक बेहतरीन लाइन बन के आ गई, introducing the Philips hair dryer, dry and style your hair effortlessly after bath, it's silent compact design is perfect for any occasion, get stylish and make a statement today, grab yours now. तो दोस्तों इस तरीके से आप प्राइमरी टेक्स्ट लिख सकते हैं और अगर आप और सजेशन देना चाहते हैं, इसको शॉर्ट करना चाहते हैं या लॉन्ग करना चाहते हैं तो वो भी इंस्ट्रक्शन आप यहाँ पे देके अपना टेक्स्ट जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों एड्स के अलावा आप इसका सोशल मीडिया में भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपको इंस्टाग्राम का कैप्शन लिखना है या इंस्टाग्राम का हैशटैग जनरेट करना है या आपको ट्विटर पे थ्रेड डालना है या ट्विटर पे ट्वीट करना है, तो आप बहुत ही सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिए जो भी कंटेंट आपको जहां पे भी ज़रूरत पड़ता है वो अगर आप लिखना चाहते हैं तो इस टूल की मदद से, सेपरेट सेपरेट टूल की मदद से आप लिख सकते हैं। मैं इसका काफ़ी यूज़ करता हूं दोस्तों अपने यूट्यूब का वीडियो टाइटल लिखने में या वीडियो इंट्रोज लिखने में या वीडियो के लिए हुक क्रिएट करने में। ये मेरे को काफ़ी सजेशन देता है, काफ़ी अच्छा कंटेंट बना के देता है कि कैसे मैं अपने वीडियो के लिए एक हुक क्रिएट कर सकता हूँ, एक इंट्रो क्रिएट कर सकता हूँ। इसके अलावा दोस्तों आप लॉन्ग फॉर्म आर्टिकल्स भी ले सकते हैं। जब आप लॉन्ग फॉर्म आर्टिकल की बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे तो आप देख सकते हैं आप जनरल आर्टिकल राइट कर सकते हैं, Amazon product round up, single Amazon product review या हाउ टू गाइड का स्क्रिप्ट अगर आपको लिखना है या कोई आर्टिकल लिखना है किसी चीज़ पे या सिंगल प्रोडक्ट रिव्यू लिखना है, इन डेप्थ किसी का एनालिसिस लिखना है आपको, तो उसका भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। वैसे ही HIX एडिटर पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपका एक डॉक्यूमेंट खोल देता है जहाँ पे आप किसी भी टॉपिक पे एक बड़ा सा कंटेंट चाहें तो लिखवा सकते हैं एआई की मदद से। इसी तरीके से दोस्तों HIX email writer होता है, इसके अंदर आप पूरा ईमेल क्रिएट कर सकते हैं, आपको किसको ईमेल भेजना है या कोई आपने ईमेल रिसीव किया है तो वो भी आप पूरा काम कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ आपको कंपोज करके बताता हूँ, जैसे कि मैं अखिल को मेल लिखना चाहता हूँ about late delivery of, uh, last product, तो मैं यहाँ पे डबल स्लैश दबाऊंगा और यहाँ पे लिखूंगा। तो मैंने यहाँ एआई पे लिखा है write email to Akhil that I am not happy with the late delivery. अब इसने मेरे को एक मेल बना के दिया है जो कि बहुत सुंदर है। Hi Akhil, I wanted to bring your attention that I am not satisfied with the late delivery of the product and service. The delay has caused inconvenience and frustration on my end as I was expecting to receive it within the agreed time frame. तो इसी तरीके से दोस्तों एक बहुत ही प्रोफेशनल ईमेल लिखा जा सकता है इस HIX.AI की मदद से। इसी तरीके से एच आई एक्स चैट भी इनका एक टूल है, इसका आप बिल्कुल वैसा ही यूज़ कर सकते हैं जैसे कि आप ओपन ChatGPT का करते हैं। आपको जो भी कमांड देनी है, जैसे कि मैं लिखता हूँ, मैंने यहाँ पे कमांड दी है write a YouTube video description for the title how to use hair dryer, और मैं यहाँ पे एंटर दबाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितना फटाफट आपका जो यूट्यूब का डिस्क्रिप्शन पूरा लिखा हुआ आ गया, और जैसे कि नीचे टाइम स्टैम्प्स दिए जाते हैं वैसे ही इसमें भी पूरे टाइम स्टैम्प्स दे दिए गए हैं। अब आप अपने शूटिंग के हिसाब से इसमें टाइम स्टैम्प्स चेंज भी कर सकते हैं, और फर्दर इसने ऑप्शन भी दिए हैं कि जो आप इससे पूछ सकते हैं कि what are the different types of hair dryer available in the market, या can you recommend some brushes. इसके अलावा दोस्तों इनका एक एक्सटेंशन भी होता है जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको चैट का ऑप्शन देता है, यानी कि आप यहाँ पे डायरेक्ट लिख के कुछ भी इससे पूछ सकते हैं, या आप राइट पे क्लिक करके इसके सभी टूल्स को यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि फेवरेट में अगर आपने कोई सिलेक्ट कर रखा है स्टार लगा के तो आपको यहाँ फेवरेट टूल दिख जाएंगे, या तो फिर अगर आप एड्स लिखना चाहते हैं तो जैसे कि आप यहाँ पे एड्स लिखेंगे तो एड्स से रिलेटेड जितने भी टूल हैं उनका आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। डायरेक्ट उसमें अपना डिस्क्रिप्शन और टाइटल डालेंगे तो आपको पूरा एक प्राइमरी टेक्स्ट या कुछ भी आप जो लिखना चाहते हैं एड्स से रिलेटेड वो यहाँ पे लिखा मिल जाएगा। इसके अलावा इनके सारे टूल्स जो है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाते हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं। अगर वेबसाइट से रिलेटेड टूल्स का यूज़ करना है, जैसे अगर आपको मेटा टाइटल्स या डिस्क्रिप्शन लिखना है, या मेटा टाइटल अगर आपको यूआरएल लिखना है, या मेटा डिस्क्रिप्शन आपको लिखना है, या एफ ए क्यू के आंसर लिखना है, या एफ ए क्यू के क्वेश्चन लिखना है, तो वो सारा आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। वैसे ही ई कॉमर्स का यूज़ करेंगे तो आप product reviews, e commerce product description लिख सकते हैं। वैसे ही अगर आप ईमेल का यूज़ करेंगे तो आप जनरेट ईमेल सब्जेक्ट लाइन या ईमेल को इंप्रूव करना या ईमेल की बॉडी को लिखना, वो भी आप कर सकते हो। यहाँ पे इस बटन को दबा के आप इस टूल को कॉलेप्स कर सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ हेयर ड्रायर, तो जैसे ही दोस्तों मैं गूगल पे कुछ भी सर्च करता हूँ तो गूगल के रिजल्ट के अलावा इस HIX.AI का भी मुझे आंसर मिलता है, जो कि मेरे को एक कंपोजिट आंसर बना के देता है। Hair dryer is a commonly used electronic device. Like आप समझ लो कि एक विकीपीडिया पूरा यहाँ पे खुल गया और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स भी यहाँ पे आ जाती हैं। और अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप यहीं पे कंटिन्यू इन चैट के बटन दबा के इससे और भी चीज़ें पूछ सकते हैं और जान सकते हैं। तो दोस्तों ये जो क्रोम का एक्सटेंशन है HIX.AI का, ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहता है और ये हमेशा आपके साथ कहीं भी चलता है, इसलिए इसको आप कह सकते हैं AI writing Copilot. तो दोस्तों अगर आप इस टूल का यूज़ करना चाहते हैं तो आप अभी विजिट कर सकते हैं HIX.AI की वेबसाइट पर, जहां पे आप फ्री में लॉगिन करके अपने 3000 वर्ड्स का यूज़ करके आप बहुत सारे एड्स लिख सकते हैं, या आप बहुत सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट लिख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, प्राइमरी टेक्स्ट लिख सकते हैं।